सर में आज यहां शुन्यकार में एक बहुत इंपोर्टन इश्यू है जो सीनियर सिटिजन्स के बारे में है सर इस देश में Employees Provident Fund का जो ग्रूप है उनका एक annual report आता है जिसमें ऐसे सबको पता चला है कि Employees Pension Scheme है 1995 की इसमें बहुत सारे ऐसे जेस्टर नागरिक है जिनोंने जब वो नौकरी में थे तब Provident Fund का पैसा जिनकी मेहनत का पैसा है वो Provident Fund से एक विश्वास के नाते से उन्होंने Provident Fund बनाया था लेकिन आज ये EPS 95 के जो Beneficiaries है उसमें 1.8 million pensioners ऐसे है जिनको 1,000 रूपे से कम हर माईने मिलता है और सबसे ज़्यादा जो है वो 4 या 5,000 से ज़्यादा एक भी pensioner को पैसा नहीं मिलता और average अगर इस पूरे work sector का जो force है उसमें का अगर average निकले सो 1500 रूपया ही EPS 95 को मिलता है सर आप सोचे आज इतनी महंगाई है और अगर कोई दादा दादी या नाना नानी उनके छोटे से पोते या पोती कोई gift भी देना चाहे उनके जनम दिन पे तो 1500 रूपया अगर उनको पूरे महने की उनकी हग की कमाई है पूरा life उन्होंने बच्चों को बड़ा करने में किया सारा पैसे बच्चों की सिखाई घर लेने में डाल दिया उसके बाद जब retire होके अपनी महनत का जो हग मांग रहे वो भी 1500 रूपया सर आप सोचें 1500 रूपया में एक retired आदमी कैसे जी सकता है तो ये EP 95 की जो स्कीम है बहुत बार वो आदरनिया प्रदान मंत्री जी हेमा जी आज यहाँ नहीं है लेकिन हेमा जी खुद इन सब को लेके माननिया प्रदान मंत्री जी को मिलने गई थी और प्रदान मंत्री जी उनको guarantee दी थी कि वो कुछ करेंगे लेकिन सर आज तक कुछ नहीं हुआ मैं सरकार से हाद जोड के बिंती करती हो कि ये EPS 95 लोगों की छोटी सी मांगे उनको हक का पैसा है जो सरकार के पास पड़ा हुआ है उनके तीन ही मांगे है कि ये पूरा calculation धंक से करे point number one जो spouse होती है बीवी होती है और या husband भी होते है अगर दोनों में से एक पहले चले जाए तो उनका हग का पैसा उनको ठीक से मिलना चाहिए और जो cost of index है सर लिविंग है जो उनका हग का EPS 95 का पैसा है वो उनको ही मिलना चाहिए सरकार उसको ना रखे वो उनका पैसा है जो सरकार ने गल् कि एक स्कीम नी दी थी उसको पूरा करें और जल से जल ये सीनियर सिटिजन को उनका हग का जो पैंशन का फंड है वो मिले ठाइस जी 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 झाहिट झाहिएल्च